अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका teacher Khurram Shahzad, welcome to skillsustad YouTube channel. आज हम माइक्रोसॉफ्ट Word में टेबल की कंप्लीट फॉर्मेटिंग लेआउट सेटिंग्स को समझेंगे। ये वीडियो आज की आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लास्ट वीडियो में हमने टेबल इंसर्ट करने के थ्री मेथड सीखे थे। अगर अभी तक उस वीडियो को आपने वॉच नहीं किया है तो उस वीडियो को लाजमी वॉच कर लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। टेबल की फॉर्मेटिंग और लेआउट सेटिंग समझने के लिए एक टेबल इंसर्ट करेंगे। टेबल इंसर्ट करने के लिए आपने इंसर्ट टैब पे आना है और यहाँ से टेबल में आकर एक टेबल इंसर्ट करवाना है। देखें, जब आप डॉक्यूमेंट में टेबल इंसर्ट करते हैं तो आपके पास टेबल के टू टैब्स ओपन हो जाते हैं, number one table design and number two layout. लेकिन जैसे ही आप अपने डॉक्यूमेंट के पेज पर टेबल के अलावा कहीं पर भी क्लिक करते हैं तो वो जो टू टैब्स टेबल से रिलेटेड ऑन हुए थे वो ऑफ हो गए। लेकिन जैसे ही आप दोबारा से टेबल पर क्लिक करते हैं तो वो दोनों टैब्स आपको नजर आ जाते हैं। सबसे पहले आ जाए टेबल डिजाइन। इस टेबल का जो स्टाइल है वो आप क्या रखना चाहते हैं, तो टेबल स्टाइल पर आए तो आपके पास एक लिस्ट आ जाएगी। इस लिस्ट में आप देख लें आपको कौन सा स्टाइल पसंद आ रहा है, उस पर क्लिक कर दें तो वो स्टाइल यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर टेबल स्टाइल ऑप्शन है हेडर रो, टोटल रो, ठीक है। तो वहाँ पे कुछ फॉर्मेटिंग आपको चेंज होती हुई नजर आ रही है तो वो आप अपने हिसाब से चेंज कर लीजिएगा। एक और टेबल इंसर्ट करते हैं। टेबल की फर्स्ट रो में हमने शेडिंग कलर अप्लाई करना है तो शेडिंग कलर पर आए और यहाँ से जो कलर आप देना चाहते हैं वो आप यहाँ से अप्लाई करवा दें। कंप्लीट टेबल पे देना है तो यहाँ पे प्लस के साइन पे क्लिक करें तो ये कंप्लीट टेबल सिलेक्ट हो जाएगा और यहाँ से शेडिंग पर आए, जो कलर आपको देना है वो आप यहाँ से दे सकते हैं। अगर आपने सिर्फ एक रो पे देना है तो उस रो को सिलेक्ट करें माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करते हुए और इसके बाद जो कलर अप्लाई करवाना चाहते हैं वो अप्लाई करवा लें। कॉलम पे देना है, कॉलम को सिलेक्ट कर लें और यहाँ से आप इसके कलर को चेंज कर लें। टेबल डिज़ाइन में आपके पास है बॉर्डर स्टाइल। आप टेबल का बॉर्डर स्टाइल कैसा रखना चाहते हैं, बोल्ड लाइन पे रखना चाहते हैं, डबल लाइन पे रखना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल हम डबल लाइन पे रखना चाहते हैं। जैसे ही आप बॉर्डर स्टाइल को क्लिक करेंगे आपके पास एक बॉर्डर पेंटर आ जाएगा और ये ऑप्शन आपको टेबल डिज़ाइन के लास्ट में नजर भी आ रहा है। अब अगर आपने कुछ एरिया पर अपने हिसाब से फॉर्मेटिंग अप्लाई करवानी है तो वो आप यहाँ से अप्लाई करवा सकते हैं। ये जो बॉर्डर स्टाइल है इसकी मज़ीद आप यहाँ से स्टाइल चेंज कर सकते हैं, उसकी विड्थ क्या रखनी है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, कलर क्या रखना चाहते हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद कस्टमाइज़ आपको जहाँ जहाँ अप्लाई करना है माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करते हुए आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने कंप्लीट टेबल पर यह फॉर्मेटिंग अप्लाई करनी है तो यहाँ से स्केप से बॉर्डर पेंटर के ऑप्शन को ऑफ करेंगे, प्लस के साइन पे क्लिक करें, टेबल को कंप्लीट सिलेक्ट किया, इसके बाद बॉर्डर्स पे आए, ऑल बॉर्डर, आउटसाइड बॉर्डर, इनसाइड बॉर्डर जैसे फॉर्मेटिंग अप्लाई करवानी है वो आप यहाँ से अप्लाई करवा सकते हैं। अगेन एक टेबल इंसर्ट करते हैं और अब हम आते हैं लेआउट में। देखिए लेआउट में सबसे पहले सिलेक्ट है, select cell, select column, select row, select table. अगर आपने सेल को सिलेक्ट करना है तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करके। अगर आपने रो को सिलेक्ट करना है तो वो भी आप इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं। कॉलम को सिलेक्ट करना है यहाँ से सिलेक्ट कर लें माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करते हुए। कंप्लीट टेबल को सिलेक्ट करना है प्लस के साइन पर क्लिक करके आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप लेआउट में जाके सिलेक्ट करना चाहते हैं सिलेक्ट सेल, तो जिस जगह कर्सर मौजूद था वो सेल सिलेक्ट हो जाएगा। कर्सर आपका यहाँ पर मौजूद है, यहाँ पर आइए सिलेक्ट कॉलम, तो वो कॉलम सिलेक्ट हो जाएगा। अगर आप यहाँ से रो को सिलेक्ट करते हैं तो जहाँ पे कर्सर मौजूद था वो वाली रो सिलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद देखें ड्रॉ टेबल। अगर हमें यहाँ पे मस्जिद टेबल को ड्रॉ करना है तो ड्रॉ टेबल पर आएँ और यहाँ से आप अपने टेबल को ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, टेबल इरेजर, अगर आप टेबल के स्पेसिफिक बॉर्डर को, रो को, कॉलम को डिलीट करना चाहते हैं तो इसे सिलेक्ट कर लें या आप इस तरीके से डिलीट कर सकते हैं। अगेन हम आते हैं टेबल के लेआउट टैब में और यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है डिलीट। डिलीट सेल, जिस जगह आपका कर्सर मौजूद है वहाँ पर देखें अगर हम यहाँ से डिलीट सेल करते हैं तो जिस जगह आपका कर्सर मौजूद है वो सेल आपका डिलीट हो जाएगा। लेफ़्ट की तरफ डिलीट करना है, अप की तरफ डिलीट करना है, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद डिलीट कॉलम, हमें ये सेंटर वाला कॉलम डिलीट करना है तो माउस के कर्सर को पहले वहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ से डिलीट कॉलम, रो को डिलीट करना है, कौन सी रो को डिलीट करना है उस पर क्लिक करें। एक से ज़्यादा रो को डिलीट करना है तो आप सेलेक्ट कर लें। हमें एक को डिलीट करना है तो वहाँ सिर्फ क्लिक कर दें, इसके बाद डिलीट पर आएँ और डिलीट रो पर क्लिक कर दें। टेबल डिलीट करना है, डिलीट टेबल, तो वो कंप्लीट टेबल आपका डिलीट हो जाएगा। कंट्रोल जेड से बैक ला रहा हूँ। लेआउट पर आते हैं, इसके बाद आपके पास है इंसर्ट अबव। अगर हमें रो इंसर्ट करनी है, ठीक है, जिस जगह कर्सर मौजूद है हमारा इसके टॉप पर हमें अगर रो चाहिए तो इंसर्ट अबव के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये रो आपकी इंसर्ट हो जाएगी। इंसर्ट बिलो, कर्सर जिस रो पर मौजूद है उसके बॉटम पर अगर आपको एक रो चाहिए तो आप इंसर्ट बिलो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो वो रो आपकी इंसर्ट होती रहेगी। अबव करेंगे तो कर्सर के टॉप पे आपकी रो टेबल की रो इंसर्ट होती रहेगी और अगर आप बिलो करेंगे तो जहाँ जिस रो पे आपका कर्सर मौजूद था उसके बॉटम पर रो इंसर्ट होती रहेगी। इंसर्ट लेफ्ट कॉलम, देखें इस वक्त हमारे माउस का कर्सर इस कॉलम सेकंड कॉलम पर मौजूद है, इसके लेफ्ट साइड पे अगर आपको एक कॉलम इंसर्ट करना है तो इंसर्ट लेफ्ट पे क्लिक कर दें। जिस कॉलम पर माउस का कर्सर मौजूद है उसके राइट साइड पे अगर आपको कॉलम इंसर्ट करना है तो इंसर्ट राइट के ऑप्शन पे क्लिक कर दें। अगर शॉर्टकट आपको बताऊं तो देखें टेबल के रॉ के अगर आप कॉर्नर पे लाएं तो ये प्लस का साइन आपको नज़र आ रहा है। ठीक है, आप यहाँ से भी क्लिक करके रॉ को इंसर्ट करते कर सकते हैं जहाँ पे भी आपको रॉ चाहिए। यहाँ पर आ जाएं, ये लें, इसी तरह अगर कॉलम इंसर्ट करना है, आपको जहाँ इंसर्ट करना है वहाँ पर टॉप पे जाएँ तो ये प्लस का साइन आएगा, इस पर क्लिक कर दें, यहाँ से भी आप अपने कॉलम्स को इंसर्ट कर सकते हैं। देखें यहाँ पर हमने 12 सेल्स को सिलेक्ट किया है। इन 12 सेल्स को हम वन सेल में मर्ज करना चाहते हैं। जैसे आपने टॉप की रॉ को मर्ज करना है, इन तमाम सेल्स को मर्ज करना है, ऊपर आपने टेबल की हेडिंग देनी है, तो मर्ज सेल के ऑप्शन पे क्लिक किया तो ये देखें तमाम सेल्स मर्ज हो गए हैं। इसके बाद है स्प्लिट सेल्स। स्प्लिट सेल्स पे क्लिक करते हैं तो आपके पास इंसर्ट कॉलम्स एंड रॉ यानी कि टेबल insert table की विंडो ओपन हो जाएगी। देखें अगर हमें यहाँ पर जो हमने मर्ज किया था दोबारा से रॉ चाहिए तो यहाँ पे आपके पास जो कॉलम है one two three four five six column है। इन आपने स्प्लिट सेल पे आना है, यहाँ पर सिक्स कॉलम टाइप किए और रो हमें चाहिए टू, ओके कर दें। अगर हमें किसी सेल में मज़ीद कॉलम्स और रो चाहिए तो उस सेल पे क्लिक करें, स्प्लिट सेल पे आइए, हमें फोर कॉलम्स एंड टू रो चाहिए, ओके कर दें। तो ये देखें जिस सेल में आपने माउस का कर्सर क्लिक किया हुआ था उस सेल में आपके पास मज़ीद कॉलम और रो इंसर्ट हो गई। इसके बाद है स्प्लिट टेबल। देखें जिस जगह माउस का कर्सर मौजूद है यहाँ से हम टेबल को ब्रेक करना चाह रहे हैं, तो आपने सिंपल वहाँ पे क्लिक करना है और स्प्लिट टेबल पे क्लिक कर दें तो ये देखें दोनों टेबल्स आपके अलग अलग हो गए। इन टेबल्स को दोबारा से ज्वाइन करना है, यहाँ से प्लस के साइन से इसको पकड़ें और ऊपर लेकर आएँ और यहाँ पे लाकर इसको छोड़ दें तो ये दोबारा से मर्ज हो जाएंगे। इसके बाद है ऑटो फिट। आपने कॉलम की विड्थ रो वगैरह कम ज़्यादा कर दी और आप उनको ऑटो फिट करना चाहते हैं तो ऑटो फिट टू कंटेंट कर दें। ये तीनों ऑप्शन हम insert table की वीडियो में भी पढ़ चुके हैं। फिट टू विंडो कर दें, फिट टू कॉलम विड्थ कर दें, जैसा आपको करना है वो आप कर सकते हैं। हाइट एंड विड्थ, आपने किसी भी रो की हाइट इंक्रीज करनी है तो आप माउस का कर्सर उस रो की लाइन पर लेकर आएँ, लाइन के ऊपर लेकर आएँ तो आपके पास डबल एरो का एक सिंबल आ जाएगा। माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करके रखें और डाउन ड्रैग करें तो रो की हाइट इंक्रीज होगी। ऊपर की तरफ अगर ड्रैग करेंगे तो रो की हाइट डिक्रीज होगी। इसी तरह किसी भी कॉलम की विड्थ आपने कम ज़्यादा करनी है, माउस का कर्सर उस कॉलम की लाइन पर लेकर जाएं, डबल एरो आ जाएगा। माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करके रखें, राइट ड्रैग करेंगे तो कॉलम की विड्थ इंक्रीज होगी, लेफ्ट ड्रैग करेंगे तो कॉलम की विड्थ जो है वो डिक्रीज होगी। तो रो की हाइट और कॉलम की विड्थ आप यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे आपका कर्सर यहाँ पे मौजूद है, इसकी हाइट हमें इंक्रीज करनी है, यहाँ से आप इंक्रीज कर लें। कॉलम की विड्थ आपने बढ़ानी है, यहाँ से आप बढ़ा लीजिए। इसके बाद है डिस्ट्रीब्यूट रॉ, इस पर क्लिक करते हैं तो जितनी भी रॉ है वो इक्वल आपकी एडजस्ट हो जाएंगी। डिस्ट्रीब्यूट कॉलम्स पर क्लिक करेंगे तो तमाम कॉलम्स जो हैं वो आपके इक्वल हो जाएंगे। आपने यहाँ पर डेटा टाइप किया और रॉ की हाइट हम बढ़ा देते हैं। अब ये जो टेक्स्ट आपने टाइप किया है सेल में, ये टॉप के सेंटर में करना है, टॉप के राइट पे करना है, ये अलाइनमेंट आपके पास मौजूद है।
मिड के लेफ़्ट पे करना है, सेंटर राइट, बॉटम के राइट, बॉटम का सेंटर, बॉटम का लेफ़्ट। ये आपके पास नाइन अलाइनमेंट्स है, जैसी अलाइनमेंट आपको करनी है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। टेक्स्ट डायरेक्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने टेक्स्ट की डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं। सेल मार्जिन एडजस्ट करना है, सेल मार्जिन पे जाइए, यहाँ से top margin, bottom margin, left margin, right margin को एडजस्ट करके ओके कर दें तो उस हिसाब से आपने जो सेल क्लिक किया हुआ होगा, सिलेक्ट किया हुआ होगा, उसकी मार्जिन एडजस्ट हो जाएगी। अच्छा, इसके बाद देखें आपने यहाँ पर कोई भी डेटा टाइप किया और अब आप टेबल की फॉर्मेटिंग ख़त्म करना चाह रहे हैं तो यहाँ से कन्वर्ट टू टेक्स्ट पे क्लिक कर दें, ओके करें तो ये देखें आपका डेटा वैसे का वैसे ही रहेगा, टेबल सिर्फ आपका डिलीट हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर लेआउट में एक ऑप्शन होता है फार्मूला का। वर्ड में फार्मूले की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन फ़िलहाल मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, आपने कुछ नंबर टाइप किए, अब इनका टोटल आपको सम करना है तो फार्मूले पे आइए। ठीक है, ये सम का फार्मूला इसने सेलेक्ट किया हुआ है, ओके कर दें तो ये इन सब का टोटल आ गया। टेबल डिज़ाइन के टैब में जितने भी ऑप्शंस पड़े हैं आपने, लेआउट टैब में जितने भी टेबल से रिलेटेड ऑप्शन पड़े हैं, आप टेबल पर जब माउस को राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी वो सारे ऑप्शंस आपको डिस्प्ले हो जाएंगे। यहाँ से यूज़ कर लें, वहाँ से यूज़ कर लें, आपकी मर्ज़ी है। तो उम्मीद करता हूँ कि टेबल डिज़ाइन और लेआउट अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट्स में ज़रूर पूछिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।